देश की GDP ग्रोथ जुलाई सितंबर तिमाही में घटकर चार दशमलव पांच फीसदी रह गई है। ये छह साल में सबसे कम है। इससे कम चार दशमलव तीन फीसदी जनवरी मार्च दो हज़ार तेरह में रही थी। केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने कल सितंबर तिमाही के आंकड़े जारी किए और GDP ग्रोथ के ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। प्रियंका गांधी ने कहा है कि तरक्की की चाह रखने वाले भारत और उसकी अर्थव्यवस्था को बीजेपी सरकार ने अपनी नाकामी के चलते बर्बाद कर दिया।
ये डाउटफुल नंबर्स के आधार पर भी इतनी गिरावट हुई। अगर सही नंबर्स अगर सामने आती, डेटा सही होता तो गिरावट और गहरा है। और असलियत में अंतर्राष्ट्रीय पैमाने पर कई सारे स्टडी संस्थाओं ने वो उन्होंने उनकी अपनी असेसमेंट है कि गिरावट जो है आज असलियत में ढाई से तीन के बीच में है india का ग्रोथ रेट। हाँ, अब खैर ये उनकी बात है, सरकार को ही मान लो आप। हाँ, तो छह साल में सबसे बड़ी गिरावट है ना। हाँ, और लगातार गिरती जा रही है। तो दो बार गिरेंगे तो आर्थिक मंदी का डेफिनेशन है, छह बार गिर चुकी है तो तब भी तब भी नहीं मानती सरकार।
जब अर्थव्यवस्था का बंटाधार हो गया है और जब जीडीपी भाजपा के लिए गॉड से डिवाइसिव पॉलिटिक्स बन गया है, तो क्या आज भी मोदी जी कहेंगे सब चंगासी? सच बात है, सब मंदासी। ये इस देश की सच्चाई है। साढ़े सात परसेंट से साढ़े चार परसेंट जीडीपी की ग्रोथ आ जाना दर्शाता है कि देश में नौजवानों के लिए रोजगार नहीं, किसान के लिए फसल की कीमत नहीं, व्यापार नहीं, निर्यात नहीं, किसी प्रकार का नया उद्योग और धंधा नहीं। खपत जो है वो आज पिछले तीस साल में सबसे औंधे मुंह पर है। इन्वेस्टमेंट सोलह साल में सबसे निचले पायदान पर है। कोर सेक्टर ग्रोथ आठ साल में सबसे निचले पायदान पर है। आज पूरा देश और देश के लोग गरीबी के एक ऐसे संकट में फंस गए हैं जिससे निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आता, पर मोदी सरकार है कि मानती ही नहीं।
जो अर्थव्यवस्था बिगड़ गई है उसको सुधारने के लिए कोई भी इनके पास रणनीति नहीं है और निरंतर ये बताया जा रहा है कि घबराने की बात नहीं है। लोग बेरोजगार हो रहे हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है, इन्वेस्टमेंट आ नहीं रहा है, यहाँ तक कि बिजली की खपत, कंजम्पशन भी कम हो गया है।
भारत की अर्थव्यवस्था के चरमराने का कारण आर्थिक नहीं है, वो प्रशासनिक है। ये जो गुजरात मॉडल ऑफ गवर्नेंस है, जी एम जी, जो तीन टांगों पे खड़ा है, पहली टांग सी बी आई, दूसरी टांग इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट और तीसरी टांग इनकम टैक्स आयकर विभाग। इनके आतंक के कारण, इनके प्रताड़न के कारण, जो एक द्वेष की भावना से इस मुल्क में पिछले पांच वर्ष से काम किया जा रहा है, उसके कारण आम लोगों का, व्यवसायियों का जो हौसला है भारत की अर्थव्यवस्था के ऊपर, वो पूरी तरह से उठ गया है। तो ये जो जी एम जी है, गुजरात मॉडल ऑफ गवर्नेंस, इसने भारत की अर्थव्यवस्था के परकच्छे उड़ाए।
नहीं, देखिए, ऐसा है कि ये जो जुलाई सितंबर का जो क्वार्टर है, अब GDP की ग्रोथ चार दशमलव पाँच हो गई और पिछले क्वार्टर में पाँच दशमलव थी, अब चार दशमलव पाँच हो गई। तो स्लो डाउन तो जाहिर है। और उस दिन वित्त मंत्री ने आ, सदन में कहा कि हम लोगों को धैर्य रखना चाहिए, पेशेंस रखनी चाहिए। तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि जिस व्यक्ति को भूख लगी हो वो कितनी देर तक धैर्य रखेगा? आप ज़रा हमें बता दीजिए वित्त मंत्री जी। उसके लिए तो उसको तो रोटी चाहिए, उसको तो रोजगार चाहिए, वो व्यक्ति कैसे धैर्य रख सकता है? तो मुझे ऐसा लगता है कि आपके राजनीति में भी स्लो डाउन आ गया है और आपकी हिंदुस्तान की आर्थिक स्थिति में भी स्लो डाउन है। लेकिन एक चीज़ आपकी सरकार में स्लो डाउन नहीं हुई, वो आपकी वाणी। जिस तेज़ी से, जिस तरीके से आप बोलते हो, टेलीविज़न पे बोलते हो आप लोग और लोगों को सपने दिखाते हो, उसमें स्लो डाउन नहीं आया, लेकिन बाकी हर चीज़ में स्लो डाउन है।
तो GDP ग्रोथ जिस तरह से कम आई है उसको लेकर यहां पर अब विपक्ष सरकार पर हमलावर है और पूछ रही है कि आखिरकार क्या क्या वादे किए गए थे कि अर्थव्यवस्था को बेहतर रफ्तार दी जाएगी, लेकिन अंत में फिलहाल देखा जाए तो रफ्तार बहुत धीमी है।